हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, जहां पर आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं हायर मैथमेटिक्स पे, जो कि हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए इंजीनियरिंग एंड बीएससी स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप किसी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी मेरा कंटेंट बहुत ही हेल्पफुल है। स्टूडेंट, मैं 2D स्टार्ट किया है, जिसमें स्ट्रेट लाइन पे मैं एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं और आज मैं आपके सामने सेकंड टॉपिक लेने वाला हूं स्ट्रेट लाइन का। हाँ, बेसिक्स के लिए आप प्लीज़ वो वाला वीडियो जरूर देख लीजिए, आई पे जाके, या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें बात करेंगे स्ट्रेट लाइन में कुछ और कंसेप्ट जो कि बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं और ये एग्जाम में इस पर काफ़ी सारे कंसेप्ट पे क्वेश्चन बनते हैं। इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है एंगल बिटवीन टू लाइंस। अगर हमारे पास दो लाइन दे रखी है और दोनों लाइन के समीकरण दे रखी है y is equal to m one x plus c one और दूसरी की दे रखी है y is equal to m two x plus c two, तो यार इन दोनों के बीच में जो एंगल होता है अल्टीमेटली मान लीजिए ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन है और ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन है, जो एक्स एक्सिस से थीटा वन एंगल बना रही है और एक्स ये जो सेकंड वाली लाइन है ये एक्स एक्सिस से थीटा टू एंगल बना रही है। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है वो ये होता है थीटा, और इसकी वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, इसका फार्मूला होता है tan theta is equal to m one minus m two one plus m one m two होता है। इसमें मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो एम वन होता है इसकी वैल्यू क्या होती है, इसमें टेन थीटा वन होती है, राइट, और एम टू की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास क्या होती है, इसमें टेन थीटा टू होती है। इसमें इस कंसेप्ट से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बन जाते हैं, राइट। ये सब वैल्यू उठा के हम यहाँ रखते हैं, देन सॉल्व करते हैं। इसमें यहाँ पे कंसेप्ट ये आता है कि अगर हमारे पास थीटा जीरो हो जाए, if if theta is equal to zero, अगर अगर थीटा हमारे पास जीरो हो जाए, मतलब ये दोनों लाइन एक दूसरे के क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी, राइट, क्योंकि जीरो होगा तो इसलिए लाइन एक ही होगी हमारे पास, राइट, या फिर पैरेलल हो जाए, या तो कोइंसाइड कर जाए या फिर क्या हो जाए, पैरेलल हो जाए। तो उस वाले केस में क्या होगा, इसका मतलब टेन थीटा, अगर थीटा जीरो हो गया तो हम जानते हैं कि टेन हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और टेन जीरो होगा तो इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, और जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सुन m one minus m two is equal to zero, इसका मतलब m one is equal to क्या होता है, एम टू होता है। तो सुन जब भी एंगल हमारे पास जीरो होता है तो हमारे पास कंडीशन होती है कि दोनों का स्लोप हमारे पास क्या होगा, सुन इक्वल होगा। अब बात होती है कि अगर थीटा हमारे पास 90 डिग्री हो जाए, मतलब दोनों लाइन एक दूसरे के क्या हो जाए, परपेंडिकुलर हो जाए, मतलब if theta is equal to 90 degree, मतलब both line are perpendicular to each other, तो हम इस थीटा की जगह 90 यहाँ रखेंगे तो हमारे पास क्या होगा, सुन यहाँ पे हो जाएगा tan 90 is equal to हमारे पास क्या होगा, सुन m one minus m two upon one plus m one m two हो जाएगा। और हम जानते हैं टेन नाइन्टी की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, सुन इनफाइनाइट होती है, और इनफाइनाइट का मतलब होता है one by zero, right. So m one minus m two is equal to one plus m one m two हो जाएगा। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, जब ये इधर जाएगा ये इधर जाएगा तो सुनो हमारे पास कंडीशन हो जाएगी one plus m one m two is equal to zero, तो m one m two is equal to हमारे पास क्या आ जाएगा, सुन माइनस वन होगा। तो कंडीशन ये होती है कि अगर दो स्लोप को हम आपस में मल्टीप्लाई करें और उसका प्रोडक्ट माइनस वन आता है तो यार वो हमारे पास लाइन क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। या हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि m one is equal to क्या होता है, माइनस का one by m two, right.
तो ये ध्यान देने की जरूरत है कि जब भी हमारे पास दो लाइन के बीच में एंगल होता है उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। जब लाइन पैरेलल होती है तो दोनों का स्लोप सेम होता है, जब परपेंडिकुलर होती है दोनों के स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर होता है, राइट। यही मैंने आपको नेक्स्ट आगे समझा रखा है जो कि आपको यहाँ पे समझ में आएगा। सो फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने इसके बारे में बात करता हूँ, the angle between y is equal to x and two x plus y is equal to one. तो यार हम जानते हैं कि हम जानते हैं हमारे पास जो इक्वेशन होती है वो होती है y is equal to m x plus c, right. तो ये जो m होता है ये स्लोप होता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे इसका जो स्लोप होगा, मतलब इसका जो m1 होगा वो कितना होगा, वन होगा। और अगर इसका स्लोप लिखेंगे तो सुन y is equal to हमारे पास क्या आएगा, minus two x plus one. तो यार यहाँ पे इसका जो स्लोप होगा वो कितना होगा, सुन माइनस टू होगा। हम जानते हैं यार tan theta is equal to हमारे पास क्या फार्मूला होता है, सुन tan theta is equal to m one minus m two upon one plus m one m two होता है, राइट। तो ये वैल्यू रखेंगे तो सुन ये वन और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, डिवाइडेड बाय वन प्लस इसमें इन दोनों का प्रोडक्ट करेंगे तो ये माइनस टू हो जाएगा, राइट। तो इसमें हमारे पास tan theta is equal to क्या होगा, माइनस का थ्री आ जाएगा, क्योंकि थ्री और नीचे माइनस आ रहा, तो थीटा इज इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा, tan inverse minus three minus बाहर आ जाएगा, तो थीटा is equal to minus का tan inverse three is the right answer. तो यार इस तरह से क्वेश्चन करते हैं। इसमें कभी कभी हमारे पास जो क्वेश्चन आता है एंगल पे वो थोड़ा इस टाइप का भी आ जाता है कि आपको अगर एक लाइन मान लीजिए आपके पास इस लाइन की इक्वेशन दे रखी है, राइट, आपके पास इस लाइन की इक्वेशन दे रखी है, आपको इसका स्लोप गिवन है, आपको ये पता कर रहा है कि दूसरी लाइन के साथ इस लाइन के साथ अल्फा एंगल बना रहा है, तो बताओ इस लाइन की इक्वेशन क्या होगी, राइट। तो यार आपको यहाँ पे थीटा टू पता होना जरूरी है। तो सुन अगर आपको अल्फा दे रखा है, थीटा वन दे रखा है, तो आप थीटा टू भी निकाल सकते हो। इसके लिए हमारे पास फार्मूला होता है। फार्मूला हमारे पास क्या होता है, हम जानते हैं कि जो भी हमारे पास बीच में एंगल होता है, मान लीजिए टेन अल्फा, तो हम जानते हैं यार ये होता है m one minus m two upon one plus m one m two होता है। इसमें हमारे पास जो एम वन की वैल्यू है वो टेन थीटा वन दे रखी है, राइट, है ना। और वैसे ही आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा स्लोप, तो यार एम वन की वैल्यू हमारे पास कितनी दे रखी है, सुन एम दे रखी है। यार एम टू जो होता है वो टेन थीटा टू है, जिसकी वैल्यू आपको निकालनी, क्योंकि अगर आपको ये पता, देखो अल्टीमेटली आपकी जो ये वाली इक्वेशन है ना, इसकी जो समीकरण होगी वो हमारे पास क्या होगी, सुन y is equal to m two x plus c होगी, राइट। आपको ये एम टू चाहिए, अगर आपको एम टू मिल जाएगा तो काम खत्म। तो यार यहाँ से हम एम टू भी निकाल सकते हैं, अगर चाहो तो टेन थीटा टू रख दो या फिर एम टू रहने दो, क्लियर है। तो इसमें आएगा हमारे पास tan alpha is equal to m रख दीजिए, माइनस का एम टू अपॉन ये आएगा one plus m m two हो जाएगा, क्लियर है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा tan alpha plus m tan alpha m two हो जाएगा, और यहाँ से ये एम टू इस एम टू को आप इधर ले लीजिए और उधर एम बच जाएगा, इस एम टू को उधर लिया, राइट। इस यहाँ से आप एम टू कॉमन निकाल दीजिए आप, तो सुनिए यहाँ पे एम टू कॉमन निकाल देंगे तो ये आएगा हमारे पास m tan alpha plus one, और ये उधर जाएगा तो सुन एम माइनस टेन अल्फा हो जाएगा, राइट। तो सुन यहाँ से हमारे पास जो एम टू की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, सुन m minus tan alpha upon ये आएगा m tan alpha plus one. तो जो भी हमारे पास वैल्यू होगी उसको उठा के यहाँ रख देंगे एम टू में, और ये हमारे पास लाइन की क्या आ जाएगी, इक्वेशन आएगी। इस तरह से यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। इसमें मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ कि जो एंगल होता है वहां पे हमारे पास ये theta one minus theta two तो प्लस माइनस रहता है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आपके पास दोनों ऑप्शन यहाँ पे रहेंगे, राइट। सो सुन देखिए इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि the equation of line passing through three minus two, एक लाइन है जो थ्री माइनस टू से पास हो रही है और इस लाइन के साथ साठ डिग्री का एंगल बना रही है, तो उस लाइन की इक्वेशन क्या होगी। तो मान लीजिए वो लाइन की, क्योंकि हमारे पास वन पॉइंट फॉर्म दे रखा है, तो मान लीजिए वो लाइन की इक्वेशन हमारे पास ये होगी m x minus x one, right. ये हम एम टू ले लेते हैं और इस लाइन से ये एंगल बना रहे तो इसका जो स्लोप है इसको हम एम वन ले लेते हैं। तो यार y is equal to ये आएगा माइनस का root three x plus one, तो यार इसका जो एंगल है वो हमारे पास माइनस रूट थ्री आएगा। इसमें यहाँ पे हमारे पास जो अल्फा दे रखा है वो 60 डिग्री दे रहा है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सब हमें गिवन है। हमें यहाँ पे क्या करना है स्टूडेंट, एम टू की वैल्यू निकालनी है। हम जानते हैं टेन थीटा के एंगल से मैंने आपको बताया था student tan alpha is equal to ये आता है हमारे पास m one minus m two upon one plus m one m two. भाई साहब आपको अल्फा दे रखा है, आपको एम वन एंगल दे रखा है, तो आपके पास एम टू भी निकल आएगा, राइट। तो यार टेन ये आएगा हमारे पास 60 degree is equal to m one, S one m one हमारे पास माइनस का रूट थ्री है, हमें एम टू निकालना है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एस वन यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस का रूट थ्री एम टू आ जाएगा, राइट। इसको हम जानते हैं इसकी वैल्यू हमारे पास रूट थ्री होती है, राइट, रूट थ्री होती है, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो one minus root three m two और ये आएगा is equal to minus root three and minus का एम टू आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं स्टूडेंट, रूट थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा रूट थ्री और ये आएगा three m two is equal to, इस यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी माइनस का रूट थ्री माइनस का एम टू, इस माइनस एम टू इधर ले लीजिए, तो माइनस एम टू इधर लेंगे तो सुन यहाँ पे या इस थ्री एम टू को उधर ले लीजिए, तो आई थिंक ये आ जाएगा हमारे पास टू एम टू और ये रूट थ्री इधर आएगा तो सुन ये आएगा हमारे पास टू रूट थ्री हो जाएगा। क्लियर है? तो इसलिए यहाँ पे हमारे पास एम टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट थ्री हो जाएगी। सुनिए रूट थ्री की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, पॉइंट्स हमारे पास दे रखे हैं, ये x one y one given हमारे पास, ये लाइन हमारे पास इन दोनों पॉइंट से पास हो रही है। तो सुन हमारे पास वाई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस टू है तो ये प्लस टू हो जाएगा, इज इक्वल टू ये हमारे पास रूट थ्री हो जाएगा and x minus x one that is x minus three. तो यार ये हमारे पास इस लाइन की क्या हो जाएगी, इक्वेशन हो जाएगी। इस तरह से इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करते हैं। इसमें नेक्स्ट देखिए एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है जिसपे बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि अगर दो लाइन एक दूसरे के पैरेलल है तो इसमें जब भी इक्वेशन पैरेलल होती है तो उसके एक्स और वाई के कोफिशिएंट में कोई चेंज नहीं होता है, सिर्फ कांस्टेंट टर्म में चेंज हो जाता है। ये देखो यहाँ पे ये आ रहा है ना, देखो ये दोनों में कोई चेंज नहीं है ना। मान लीजिए अगर हमारे पास कोई इक्वेशन दे रखी है, जैसे मैं आपको बोलता हूँ कि three x plus four y plus five is equal to zero, कोई आपसे पूछेगा यार इसके पैरेलल लाइन की इक्वेशन क्या होगी, तो यार इसके पैरेलल लाइन की जो इक्वेशन होगी यार वो ये होगी, बस यहाँ पे कांस्टेंट चेंज हो जाएगा। कांस्टेंट जो भी हमारे पास दे रखा होगा उसके हिसाब से हम देख लेंगे, पर ये होता है। क्लियर है? इसमें बात करते हैं परपेंडिकुलर कि अगर हमारे पास कोई भी लाइन दे रखी है उसके परपेंडिकुलर लाइन निकालने तो कैसे करते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास ये दे रखा है a x plus b y plus c is equal to zero, तो इसमें यहाँ पे कांस्टेंट चेंज होता है और एक्स और वाई का कोफिशिएंट क्या होता है, स्वैप होता है, राइट। मतलब यहाँ पे ये वाई का कोफि वाई का कोफिशिएंट एक्स का बन जाएगा, एक्स का कोफिशिएंट वाई का बन जाएगा और y के आगे माइनस हो जाएगा। ये ध्यान देने की जरूरत है ना, ये ट्रिक होती है, इसको समझने की जरूरत है। तो इसमें ये आएगा हमारे पास a का कोफिशिएंट इसका बन जाएगा, इसका कोफिशिएंट ये बन जाएगा और y के आगे माइनस लेगा। फॉर एग्जांपल अगर आपसे कोई पूछे कि यार three x plus four y plus five is equal to zero, कोई आपसे पूछेगा यार इसके परपेंडिकुलर लाइन की इक्वेशन लिखो, तो यार वो हमारे पास क्या आएगा फोर एक्स, बस यहाँ पे माइनस का थ्री वाई प्लस का के हो जाएगा। भाई साहब के की वैल्यू हम देख लेंगे, जो भी हमारे पास क्वेश्चन रखा होगा उसके अकॉर्डिंग निकाल लेंगे। दिस इज द कंसेप्ट, मुझे लगता है आप सभी को समझ में आ रहा होगा। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक क्वेश्चन रखा है, इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। The equation of the line passing through four minus five and परपेंडिकुलर टू दिस लाइन, तो यार इसके परपेंडिकुलर है तो भाई साहब इसके परपेंडिकुलर हम जानते हैं क्या होगा यार, ये हो जाएगा फोर एक्स माइनस का थ्री वाई प्लस का के। अब हमें दे रखा है यार इससे पास हो रही थी, इसको क्या करेगी, सेटिस्फाई करेगी, सेटिस्फाई करा दो, कितना आएगा सोलह और माइनस पांच रखेंगे तो प्लस का पंद्रह, प्लस का k is equal to zero, तो यार के की वैल्यू हमारे पास क्या होगी माइनस का थर्टी वन, उठा के रख दो भाई साहब तो आंसर आ जाएगा, तो ये आएगा four x minus three y minus thirty one is equal to zero. यार इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट देखिए एक बहुत अच्छा कंसेप्ट होता है, वो होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस का। अगर हमारे पास कोई भी लाइन दे रखी है, उस लाइन का किसी पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है, जैसे हमारे पास मान लीजिए ये हमारे पास कोई लाइन दे रखी है that is a x plus b y plus c, और मान लीजिए ये हमारे पास कोई पॉइंट दे रखा है एक्स वन वाई वन, और आपसे पूछे कि यार इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालो, तो यार परपेंडिकुलर डिस्टेंस डी को हम कैसे निकालते हैं, तो इसको लिखने का तरीका हमारे पास ये होता है कि जो भी हमारे पास पॉइंट दे रखा है उसको उठा के यहाँ रख दीजिए, तो ये आएगा a x one plus b y one plus c upon under root of x के कोफिशिएंट का square that is a square plus y के कोफिशिएंट का स्क्वायर दैट इज, ये हमारे पास परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फार्मूला था। इस तरह से यहाँ पे इसको हम लिखते हैं। सुनिए, ये हमेशा मॉडुलस पॉजिटिव होती है, ध्यान देने की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमें बोला जा रहा है कि जीरो कोमा जीरो से यार ये लाइन हमें दे रखी है, क्या दे रखी है, x plus two y plus one is equal to zero की परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है। तो सुनिए डिस्टेंस जो होगी ये क्या होगी, जहां पर भी x वहां जीरो, जहां पे y वहां zero plus one upon under root of, सुनिए इसका कोफिशिएंट का स्क्वायर वन, इसके कोफिशिएंट का स्क्वायर फोर हो जाएगा, सुन one upon root five is the right answer. इस तरह से आप इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम इजीली निकाल सकते हैं। इसमें क्वेश्चन देखिए आप क्या बोल रहा है, क्वेश्चन समझने की कोशिश करें क्या बोल रहा है। If the line two x plus k y is equal to one and three y minus x is equal to three are perpendicular then the what is value of k। आपसे पूछा जा रहा कि यार ये लाइन इस लाइन के परपेंडिकुलर है तो हमारे पास यहाँ पे k की वैल्यू क्या होगी। तो सुनिए यहाँ पे स्लोप से बहुत इजीली आप निकाल सकते हैं, क्योंकि स्लोप का जो प्रोडक्ट होता है वो माइनस वन होता है, मैंने आपको बोला था। एम वन अगर दो लाइन हमारे पास एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो हम जानते हैं m one m two is equal to minus one होता है। सुनिए इसका स्लोप निकाल लेते हैं, तो यार ये हमारे पास क्या आएगा के वाई, इसको उधर ले गया तो माइनस का टू एक्स प्लस वन हो जाएगा, तो y is equal to minus का two by k x plus one by k हो जाएगा। तो सुन यहाँ पे हमारे पास इसका जो स्लोप आएगा वो माइनस का टू बाई के आएगा। इसी प्रकार से हम इस इक्वेशन को देखते हैं, तो सुन यहाँ पे हमारे पास ये दे रखा है three y minus x is equal to three, तो यार ये आएगा three y is equal to x plus three. सुन इसको थ्री से डिवाइड कर दीजिए तो ये आएगा one by three plus one x. सुन यहाँ पे इसका जो स्लोप आएगा वो वन बाई थ्री आएगा। सुन इसका स्लोप और इसके स्लोप को मल्टीप्लाई करिए तो हम जानते हैं यार m one m two is equal to minus one, तो यार एम वन की वैल्यू माइनस का टू बाई के है, एम टू की वैल्यू वन बाई थ्री है, is equal to minus one, इसमें माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो ये आएगा two upon three k is equal to one, तो यार के की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी टू बाई थ्री आ जाएगी। इस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत इजीली हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्या दे रखा P one and P two are the perpendicular distance from the origin upon the straight line दे। देखो हमारे पास दो स्ट्रेट लाइन दे रखी है, एक स्ट्रेट लाइन हमारे पास ये दे रखी है, क्या दे रखी है x sec alpha plus y cosec alpha is equal to A, और पॉइंट हमारे पास जीरो कॉमा जीरो दे रखा है और इसकी जो डिस्टेंस हमें पी वन दे रखी है, राइट। दूसरा हमारे पास दे रखा है जीरो कॉमा जीरो से एक डिस्टेंस हमें देखी यहाँ पे पी टू, राइट, है ना। और ये लाइन हमें क्या दे रखी है, सुन, ये लाइन हमें ये दे रखी है, क्या दे रखी है, x cos alpha minus, sorry ये माइनस है, x cos alpha minus y sine alpha is equal to A cos two alpha, right. तो यार हमें क्या करना है, इसकी डिस्टेंस निकालते हैं। सबसे पी वन निकालते हैं। तो सुन पी वन क्या होगा, जहाँ पर भी एक्स वहाँ जीरो वाई जीरो, तो सुनिए आएगा zero plus zero minus A upon under root of, इसमें इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा हमारे पास sec square alpha plus cosec square alpha हो जाएगा। इसी टाइप से हम पी टू की वैल्यू निकालेंगे। सुनिए जीरो जीरो रखेंगे तो zero minus A cos two alpha upon इसमें अंडर रूट ऑफ इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा cos square alpha plus sine square alpha आ जाएगा, राइट। तो सुन सबसे ये पी वन है और ये पी टू है, राइट। सुन सबसे पहले हम पी वन को निपटते हैं। तो यार पी वन की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, एक्चुअली हमारे पास डिस्टेंस हमेशा क्या होती है, पॉजिटिव होती है, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो सुनिए आएगा ए अपॉन, सुनिए A upon under root of ये जो सेक स्क्वायर इसको मैं लिख सकता हूँ one upon cos square alpha plus इसको लिख सकता हूँ one upon sine square alpha, right. इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो सुनिए आएगा ये तो ए ही आ जाएगा, इसको हम करेंगे तो ये आएगा हमारे पास sine square alpha plus cos square alpha divided by नीचे आएगा हमारे पास sine square alpha cos square alpha हो जाएगा। हम जानते हैं इसकी वैल्यू वन होती है, है ना। तो यार ये आएगा वन अपॉन और ये अंडर रूट, तो सुनिए आएगा साइन अल्फा कॉस अल्फा, ये उल्टा हो जाएगा। चलो मैं एक बार लिख देता हूँ, ये आएगा हमारे पास sine alpha cos alpha, right. तो सुनिए आएगा हमारे पास A sine alpha cos alpha आ जाएगा। इसमें क्या करता हूँ मैं, इस पी वन को थोड़ा सिस्टमेटिक लिखता हूँ। मैं इसमें क्या करता हूँ, मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूँ और दो से डिवाइड कर देता हूँ, राइट। तो अपॉन टू हो जाएगा। तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू जो आएगी वो आएगी ए साइन टू अल्फा आ जाएगी बाय टू, राइट। ये हमारे पास पी वन की वैल्यू आएगी। अब पी टू की वैल्यू थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसमें। तो यार पी टू की वैल्यू को थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ, राइट। तो पी टू हमारे पास वो दे रखा है, राइट, वो दे रखा है। तो इसमें हमारे पास क्या दे रखा है, ये sine square plus cos square तो वन हो जाएगा, तो बचेगा कितना यार पी टू, ये तो सिंपल ही आ रहा है। तो पी टू हमारे पास आएगा ए कॉस टू अल्फा आ जाएगा। अब हमें क्या दे रखा है, सुनिए यहाँ पे स्क्वायर करके दे रखा है, तो दोनों का स्क्वायर करके जोड़ लेते हैं यार, है ना। तो सुन पी वन स्क्वायर करेंगे प्लस पी टू स्क्वायर करेंगे। तो यार सबसे पहले ए ऑप्शन चेक करते हैं। तो यार एक काम करता हूँ, मैं इस टू को इधर मल्टीप्लाई करता हूँ, राइट, क्योंकि टू से इधर मल्टीप्लाई करेंगे then it will be good for you. तो सुन टू से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मैं क्या करता हूँ, इसको कलर वापस चेंज करता हूँ। टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास two P one is equal to A sine two alpha. अब देखो इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा हमारे पास P two square plus four P one square is equal to A cos square two alpha plus A square sine square two alpha हो जाएगा, राइट। इसमें ये वैल्यू हो जाएगी, हम जानते हैं ए स्क्वायर कॉमन आ रहा है, इस पी वन स्क्वायर को पहले लिख दो, पी टू स्क्वायर को बाद में लिख दो, इज इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा ए स्क्वायर। तो यार हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। सो यार ए ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट आएगा। इस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या देगा आप, the angle between this and this. इसमें दो लाइन के बीच में एंगल निकालने के लिए पूछ रहा है। तो इसमें सबसे पहले हम इसका स्लोप निकाल लेते हैं कि यार इसका स्लोप हमारे पास क्या है, तो y is equal to मेरे पास क्या आएगा x, तो हम जानते हैं इसका जो स्लोप आएगा एम वन वो वन आएगा, राइट। इसी टाइप से मैं इसका स्लोप निकालता हूँ तो यार y is equal to हमारे पास क्या आएगा माइनस एक्स, तो इसका स्लोप हमारे पास क्या आएगा माइनस वन आएगा। हम देख रहे हैं सुन यार M one M two is equal to हमारे पास क्या आ रहा है माइनस वन आ रहा है। देखो आप दोनों को मल्टीप्लाई करके देखो माइनस वन आ रहा है, इसका मतलब नाइन्टी डिग्री एंगल होगा, राइट। या फिर आपको इच्छा है कि नहीं गुरुजी आप तो करके बताओ, तो यार टेन थीटा इज इक्वल हम क्या करेंगे सुन M one minus M two upon one plus M one M two करेंगे, तो फार्मूला भी लगा सकते हैं सुन वन, और इस, ये हमारे पास वन आ रहा है, इसकी वैल्यू माइनस वन आ रही है तो माइनस माइनस वन हो जाएगा, वन प्लस दोनों का प्रोडक्ट तो ये आएगा वन एंड माइनस वन करेंगे तो सुन ये तो हमारे पास टू हो जाएगा और ये हमारे पास जीरो, दैट इज इनफाइनाइट. और इनफाइनाइट कब होता है, जब एंगल क्या होता है हमारे पास पाई बाई टू होता है, राइट। तो यार दोनों तरीके से इस क्वेश्चन को हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। सो सर इस क्वेश्चन को देखिए, the equation of line passing through the point three comma minus four and perpendicular to this line, right. तो सुन क्या करते हैं, मैंने आपको बोला था जब भी हमारे पास परपेंडिकुलर वाला कंसेप्ट होता है तो सुन जो कोफिशिएंट्स होते हैं वो एक्सचेंज हो जाते हैं, तो ये आएगा टेन एक्स और ये इधर आएगा, पर यहाँ पे माइनस हो जाता है प्लस का k is equal to zero, right, constant change हो जाता है, क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, एक्चुअली ये हमारे पास क्या गिवन क्या है, गिवन ये है कि ये क्या कर रहा है थ्री कोमा माइनस फोर से क्या कर रहा है, ये लाइन पास हो रही है ना, ठीक है। तो ये सब पास हो रही थी, इसको क्या करेगी सेटिस्फाई करेगी, कराओ सेटिस्फाई, तो दस इंटू तीन आ जाएगा, राइट, एंड माइनस का सेवन इंटू माइनस का फोर प्लस का k is equal to zero, तो यार ये आएगा हमारे पास तीस एंड सात चौका अट्ठाईस प्लस के, तो सुन के की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी माइनस का फिफ्टी एट, यार ये वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए, तो हमारे पास इसकी जो इक्वेशन आएगी टेन एक्स माइनस सेवन का है सेवन वाई माइनस का fifty eight is equal to zero, यार ये हमारे पास क्या आएगा इसका आंसर आएगा। तो ten x minus seven y minus fifty eight, that is E option is correct. इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब भी हमारे पास ये बोल रहा है कि the equation of line passing through one comma two and parallel to this line, जब भी हमारे पास पैरेलल आता है तो मैंने आपको बोला है कि उसमें कॉफिशिएंट में कोई चेंज नहीं आता है। सुन ये आएगा हमारे पास three x plus two y plus k is equal to zero. अब हम जानते हैं ये वन कोमा टू से पास हो रहा, तो एट वन कोमा टू इसमें वन कोमा टू से पास करा दीजिए, जहां पर भी एक्स है वहां पे वन और जहां पे वाई वहां पे टू रखेंगे तो यार ये क्या आएगा थ्री, तो ये फोर हो जाएगा। इसमें ये वाई की जगह टू रखेंगे four plus k is equal to zero, तो भाई साहब के की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी माइनस सेवन, ये उठा के यहाँ रख दीजिए, तो इसमें हमारे पास इक्वेशन आएगा three x plus two y minus seven is equal to zero, this is the answer. तो यार इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सुन बी ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगा करेक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए सुन ये वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको देना है। सुन क्या बोला था, equation of line passing through zero comma zero and parallel to this line, बड़ा फर्जी क्वेश्चन है, आराम से आप कर सकते हो। सुन इसके चार ऑप्शन दे रखे हैं, which of the following is correct, and आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कितना टाइम लगा ये जरूर बताइए। इस मैं आपके लिए बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ और आगे भी करूँगा, क्योंकि 2D 3D और मैकेनिक्स डायनेमिक्स ये सब सोच रहा हूँ मैं, तो मेरी वीडियोस देख सकते हैं। सुन लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट है जो कि मैंने अपलोड करी है 2D के ऊपर, वो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। सुन यहाँ जाके मेरा जो नया चैनल है इस पर जनरल एप्टीट्यूड पे बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ फॉर GATE, CSIR NET और IIT JAM के लिए भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा हूँ, तो वो आप देख सकते हैं। सुन मेरा नया चैनल यहाँ जाके सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me, like करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर दीजिए। धन्यवाद।